हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले A M S versus P L O के बीच जो मैच है उसके बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन के बारे में, कुछ इंटरेस्टिंग स्टैट्स मैं दिखाऊंगा, उसके बाद भी और भी प्लेयरों के भी स्टैट्स कुछ दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छी खासी विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो, माई इलेवन सर्कल का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स भी दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छे खासे अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग विन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे खासे अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। मैच है fan code E C S T ten Bulgaria की और ये इस सीरीज़ का पांचवा और छठा मैच है। जी हाँ दोस्तों, आप कहेंगे पांचवा और छठा, जी हाँ दोस्तों, इन दोनों टीमों के बीच लगातार दो घंटे के अंतर से दो मैचेस होने वाले। अ, मैच है academic M U Sofia versus B S C U M U Plovdiv A M S versus P L O के बीच। डेट और टाइमिंग की अगर बात करें तो ट्वेंटी अप्रैल को यानी बीस अप्रैल को यानी आज ही के दिन ये इसमें पहला मैच होगा साढ़े दस बजे और दूसरा मैच होगा साढ़े बारह बजे। वेन्यू की अगर बात करें तो at Vasily Levski national sport academy है दोस्तों। आप ऑफकोर्स इसमें से कुछ लोग इंटरेस्टेड हो सकते हैं मैच देखने के लिए, तो इसका लाइव प्रसारण हो सक होगा फैन कोड पर, वहाँ पे जाके उसे आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की, तो पिच रिपोर्ट के अनुसार ये पूरी तरह से बैटिंग फ्रेंडली पिच है और शुरुआत में थोड़ा सा सीमर्स को यहाँ पे फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन शुरुआत में ही, बाद में नहीं। और सबसे बड़ी बात तो है कि दोनों इनिंग्स में यहाँ पे बैटिंग को मदद मिलने वाली है और स्पिनर्स को यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो स्पिनर्स यहाँ पे काफ़ी स्ट्रगल कर सकते हैं और उन्हें अपने लाइन और लेंथ पर ही निर्भर रहना होगा। अब बात करते हैं कि इस पिच पर फर्स्ट इनिंग का एवरेज टोटल है 101 रन। जी हाँ दोस्तों, मैं जैसे कि आपको बता चुका हूँ बैटिंग पिच है तो 10 ओवर में 101 रन काफ़ी ज़बरदस्त स्कोर रहता है। अब बात करते हैं रिकॉर्ड चेसिंग टीम्स का, तो यहाँ पे सिर्फ 20% मैचेस ही चेस करने वाली टीमें जीतती है। तो ऑफकोर्स यहाँ पे जो भी टॉस जीतेगा मुझे लगता है कि यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट लेगा, चेस करने की हिम्मत नहीं करेगा, क्योंकि 20% ही मतलब अगर उदाहरण के लिए देखा जाए तो अगर पाँच मैचेस होते हैं तो उसमें से सिर्फ एक मैच चेसिंग टीम जीतती है, तो इसीलिए जो भी टॉस जीतेगा पहले बैटिंग का फैसला लेगा। अब बात करते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो पहले, सबसे पहले देख लेते हैं एकेडमिक एम यू सोफिया की प्रोबेबल इलेवन, यानी AMS की प्रोबेबल इलेवन देख लेते हैं तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। Umar Rasool, Ishan D'Silva, Kevin D'Souza, Mubarak Ali, Z Quaty, Ali Rasool, Jacob Alien, Abian, D Vinu, Mohammad Sultan, D Ali, Sandeep Nair. इस तरह से रह सकती रह सकती है एकेडमिक एम यू की प्रोबेबल इलेवन। अब बात करते हैं B S C U M U पॉलीव्यू की, यानी पी एल ओ की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। S Hussain, M Sufiyan, A Khan, यहाँ पे Rohan M, Z Abidi, Karthik Shrikumar, Ahmad Naveed, Parth Acharya, Mohammad Uzair, F Rahman, Rahul Sharda. तो इस तरह से रह सकती है ए पी एल ओ की प्रोबेबल इलेवन। अब बात करते हैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स में दिखाऊंगा जिन्होंने अभी तक इस सीरीज़ में किस तरह से परफॉर्मेंस किया है, तो उसे हम हॉट पिक्स या टॉप पिक्स कहेंगे। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स है K D'Souza, he has smashed sixty run in this tournament. जी हाँ दोस्तों, अभी तक इन्होंने मेरे ख्याल से दो मैचेस सबके हुए हैं, तो दो मैचेस में इन्होंने साठ रन बना लिए, जो कि अच्छा माना जा सकता है। ए जेकब, जो कि हमारे अगले हॉट पिक्स है दोस्तों, he has scored one run and took two wickets in this tournament. जी हाँ दोस्तों, बल्ले से तो कुछ खास कर नहीं पाए, एक ही रन बना पाए, लेकिन गेंद से उन्होंने अभी तक दो विकेटें ली है और का मतलब अच्छी बल्लेबाजी भी कर सकते हैं और अच्छी गेंदबाजी भी कर सकते हैं। अगले हमारे हॉट पिक्स है Karthik Shri Kumar, he has hunted three wickets in this tournament. जी हाँ दोस्तों, श्री कुमार ने अभी तक तीन विकेटें हासिल कर ली है और बल्लेबाजी का इतना मौका उनको मिला नहीं है। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है एस हुसैन है, इन्होंने अभी तक इस सीरीज़ में तिहत्तर रन बनाए हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया है, अच्छे माने जा सकते हैं, क्योंकि दो मैचेस में तिहत्तर रन और वो भी टी ट्वेंटी टी टेन में, ये भी काफ़ी बढ़िया माने जा सकते हैं। इतना ही नहीं, टी ट्वेंटी में भी ये अच्छे माने जा सकते हैं। अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग पक्का जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी टीम टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना, किसको नहीं लेना, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
तो सबसे पहले हम आ चुके हैं कीपिंग पे। तो यहाँ पे एस हुसैन को हमने ले लिया क्योंकि सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस इन्हीं का रहा है यहाँ पर, तो इनके साथ मैं ज़रूर जाऊँगा। उसके बाद ओ रसूल भी एक ऑप्शन है और एक और ऑप्शन है आर मखदोमी, इनको भी आप ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल एक कीपर के साथ ही जाऊंगा। अगर बैटिंग की बात करें तो के डिसूजा तो है मेरे पास, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। एम सुफियान है, ये भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। आई अरविंद है, इनका भी अच्छा परफॉर्मेंस है। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे बैट्समैन के साथ मैं जा रहा हूँ। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे तीन ऑलराउंडर्स के साथ जा रहा हूँ। ए खान अच्छा परफॉर्मेंस है, डी विनू अच्छा परफॉर्मेंस है, ए जेकब अच्छा परफॉर्मेंस है। कुल मिला के तीनों का भी बढ़िया परफॉर्मेंस है, तो इसीलिए मैंने इनको इस टीम में लिया है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एम सुल्तान को लिया है, अच्छा परफॉर्मेंस है। पी आचार्य को लिया है, अच्छा परफॉर्मेंस है। ए रसूल को लिया है, अच्छा परफॉर्मेंस है। और के श्री कुमार को ले रहा हूँ, बेस्ट परफॉर्मेंस है। तो इस तरह से चार अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने ले लिया है जिन्होंने अभी तक अच्छी खासे विकेटें निकाली है। आप ज़रूर इन चारों के साथ जाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं। इसीलिए मैंने इस तरह से ये टीम बनाई है। अब अच्छी टीम के बाद हमें अच्छे कैप्टन और वाइस कैप्टन सिलेक्ट करने होते हैं, तो इसके लिए हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ज़्यादा पसंदी दी है एस हुसैन को, क्योंकि उनका परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया है। तो मैं जनता के साथ ही जाता हूँ पहली टीम में, आपको पता ही होगा। और के श्री कुमार को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया। अब चलते हैं प्रीव्यू कर लेते हैं, टीम प्रीव्यू। जैसे कि आप देख पा रहे हैं शुरुआत में कीपिंग में मेरे पास एस हुसैन है, इसके अलावा कोई और कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। अगर बैटिंग की बात करें तो आई अरविंद है, के डिसूजा है, एम सुफियान है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो ए जेकब है, डी विनू है और ए खान है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो के श्री कुमार है, ए रसूल है, पी आचार्य है, एम सुल्तान है। तो इस तरह से सभी की सभी अच्छे प्लेयर सिलेक्ट किए हमने जिन्होंने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया और आपको अच्छे परफॉर्मेंस करके अच्छा विनिंग भी करा सकते हैं। ऐसे सभी प्लेयरों को हमने चूज़ किया है और काफ़ी बढ़िया और ज़बरदस्त टीम बन चुकी है। तो अब सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कप्तान और वाइस कैप्टन की। तो मैंने इस टीम का कप्तान देख सकते हैं एस हुसैन को बनाया और श्री कुमार को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों। एस हुसैन तो डबल पॉइंट दे सकते हैं, जैसे बैटिंग में पॉइंट देंगे और कीपर होने की वजह से एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट भी दे सकते हैं।
कैचिंग में, रनआउट में या स्टंपिंग में, तो इसलिए इनको कप्तान बनाया दोस्तों। और वाइस कैप्टन श्री कुमार को बना रहा हूँ, अच्छे खासे विकेटें निकाल चुके हैं और आगे भी निकालेंगे, तो इसीलिए ये भी आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए इनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं। इस टीम को ऑफकोर्स आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, आपको फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत भी सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का हो सकती है। इसीलिए ग्रैंड लीग को लिए लगाने ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों स्मॉल लीग से भी। अगर ग्रैंड लीग लगाने के बाद अगर आप स्मॉल लीग लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग ज़रूर लगाएगा क्योंकि काफ़ी अच्छी टीम बनी है और हमने कोई रिस्की प्लेयर भी यहाँ पे नहीं लिया है, तो इसीलिए दोनों लीगों के लिए बेस्ट टीम है। इस टीम को अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ मैंने किस तरह से बनाई है। यहाँ पे शुरुआत में ही मैंने दो कीपर ले लिए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एस हुसैन तो है ही, लेकिन और रसूल को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। पिछली टीम में हम इनको नहीं ले पाते, इसीलिए इस टीम में मैं उनको ज़रूर ले लूँगा। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे भी मैं चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ, के डिसूजा, जेड कॉटी और एम सुफियान, और यहाँ पे चौथे जो है आई अरविंद। तो यहाँ पे एक बैट्समैन मैंने एक्स्ट्रा बना लिया है जिनका भी परफॉर्मेंस अच्छा है, तो इसीलिए इनको मैं इस टीम में लूँगा। अच्छा नहीं कह सकता लेकिन ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे एक टीम में मैं उनको ज़रूर लूँगा। इसके अलावा अगर ऑलराउंडर पर चलते हैं तो दो ही ऑलराउंडर मैं यहाँ पे लूँगा। यहाँ पे ए खान को लूँगा और ए जेकब को लूँगा। इन दोनों को छोड़ना थोड़ा मुश्किल है, तो इसीलिए यहाँ पे मैं इन दोनों के साथ ज़रूर जाऊँगा। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे पी आचार्य को ले रहा हूँ, उसके बाद में ए रसूल को भी ले रहा हूँ और के श्री कुमार को वापस यहाँ पे ले लिया। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने ले लिया है, जिससे कि आपको अच्छे खासे अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने के डिसूजा को कप्तान बनाया, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है और काफ़ी लोगों ने इनको कप्तान और वाइस कैप्टन के लिए चूज़ किया है। अगर मैं इस टीम को वाइस कैप्टन ए खान को बना रहा हूँ, अच्छे खासे ऑलराउंडर है और ज़रूर आपको अच्छे खासे फ़ायदा करा के दे सकते हैं, इसीलिए मैं इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। टीम प्रीव्यू करते हैं। जैसे कि शुरुआत में ही देख सकते हैं मैंने दो कीपर लिए, पिछली टीम में एक ही कीपर के साथ जा रहा हूँ जा रहा था और इस टीम में दो कीपर के साथ जा रहा हूँ। और रसूल एस हुसैन दो के दोनों अच्छे खासे कीपर है और परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है। अगर बैटिंग की बात करें तो आई अरविंद है, के डिसोजा है और जे कॉटी है और एस एम सुफियान है। तो इस तरह से चार अच्छे खासे बल्लेबाज लिए जो उन्होंने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है और आपको अच्छा करके दे सकते हैं और पॉइंट भी अच्छे दे सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो ये जेकब है, ए खान है, दोनों के दोनों बेस्ट ऑलराउंडर है और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो के श्री कुमार है, ए रसूल है, पी आचार्य है। तीनों ने अभी तक अच्छे पर अच्छा परफॉर्मेंस किया है और आगे भी कर सकते हैं, इसीलिए इन तीनों को मैंने इस टीम में लिया है, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। अगर बात करें कप्तान और वाइस कैप्टन की तो ऑफकोर्स देख सकते हैं के डी सूजा का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है अभी तक, बैटिंग काफ़ी अच्छी कर लेते हैं और स्ट्राइक रेट भी अच्छा रख सकते हैं, तो इसीलिए इनको कप्तान बनाने जा रहा हूँ और वाइस कैप्टन ए खान को बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि ये अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा खासा पॉइंट दिला सकते हैं और आपको अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं। इसीलिए आप इनके वजह से दोनों के वजह से ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं। इसीलिए ये दोनों काफ़ी बढ़िया रहेंगे एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन आप इनको चूज़ कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम है, इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस बार मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। दोनों लीगों के लिए बेस्ट टीम है, आप इसे ग्रैंड लीग के लिए भी लगाएंगे तो भी आप जीत सकते हैं, आप इसे स्मॉल लीग के लिए लगाएंगे तो भी आप जीत सकते हैं। दोनों लीगों के लिए भी आप मतलब अगर एक एक दोनों लीग भी लगा देते तो भी आपके जीतने के काफ़ी चांसेस है या फिर आपको अच्छी खासी अर्निंग होने के तो हंड्रेड परसेंट चांसेस है। तो इसीलिए इस तरह से ये टीम बनाई है, काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। तीसरी टीम की बात करें तो फिर से मैंने एस हुसैन को ही कीपिंग में लिया है। अगर आप आर मोखो धोमी को लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन मैं फ़िलहाल इनको नहीं लेने वाला हूँ। बैटिंग पर चलते तो फिर से तीन ही बैट्समैन है, के डिसूजा, डी अली को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, इनका भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है और अच्छे प्लेयर है दोस्तों, एक आध जगह पे आप ज़रूर ले सकते हैं। उसके बाद आई अरविंद को भी वापस ले लिया है। अगर ये बात करें ऑलराउंडर की तो तीन ऑलराउंडर ले रहा हूँ, ए खान को लिया है, यहाँ पे डी विनू को भी ले लिया है और ए जेकब को भी ले लिया है। तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर पहली टीम में भी थे और इस टीम में भी है। इसके अलावा ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं हमारे पास, अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन है ही नहीं। इसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं गेंदबाजी में रसूल है। इस बार मैंने दो चेंजेस कर लिए, एफ रहमान और एम उज़ीर को ले लिया है, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा है, ज़रूर आप इनको लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, या फिर आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं इनके वजह से। और के श्री कुमार तो हमारे हर टीम में रहने वाले। तो इस तरह से दूसरी टीम भी हमारी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। और इसके बाद अब कंटिन्यू पर क्लिक करना है और देख लेना कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो या फिर आप ग्रैंड लीग जीत सके। तो इसके लिए हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना है और देख लेना कैप्टन और वाइस कैप्टन। यहाँ पे मैंने दोनों ऑलराउंडर्स को यहाँ पे देख सकते हैं, ए खान को कप्तान और ए जेकब को वाइस कैप्टन बनाया। ए जेकब को काफ़ी कम लोगों ने परसेंटेज काफ़ी कम है कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए, लेकिन आप इनको बनाएंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। वो कैसे मैं आगे ज़रूर आपको बताऊंगा। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले हम आ चुके हैं कीपिंग पे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में हमारे पास सिर्फ एक ही कीपर है, ए हुसैन। इसके अलावा मैंने किसी और को अभी फिर से इस टीम में नहीं लिया है। अगर बैटिंग की बात करें तो डी अली को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। पिछली टीम में हम इनको दोनों टीमों में नहीं ले पाते। के डिसोजा और आई अरविंद तो है ही हमारे पास। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो पहली टीम में जिनको लिया था डी विनू, ए जेकब और ए खान, इनको वापस इस टीम में रखा है क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन है ही नहीं। अगर बात करें और गेंदबाजी की तो यहाँ पे ज़रूर कुछ चेंज कर लिए, दो चेंजेस किए हैं, ए रसूल और ए केशरी कुमार तो है ही हमारे पास, ये दोनों तो है, लेकिन इसके अलावा एफ रहमान और एम उजैर वन को भी इस टीम में शामिल कर लिया है। ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं, आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, ये आपको अच्छी खासी विकेटें लेके दे सकते हैं। कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। और कप्तान और वाइस कैप्टन की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे खान को कप्तान बना रहा हूँ और जेकब को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। <coughs> माफ़ कीजिएगा दोस्तों, दोनों के दोनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छे से कर सकते हैं, तो आपको डबल फ़ायदा हो सकता है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट मिल सकते हैं, इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी है। और सबसे मतलब ज़्यादा जेकब को किसी ने कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया नहीं है, सिर्फ पाँच परसेंट ही लोगों ने बनाया, लेकिन अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो इन पाँच परसेंट लोगों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, जिसमें आप भी रहेंगे। अ, क्योंकि अ, ये अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, बाकियों को 95% लोगों को फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो इसीलिए इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। तो आप इस तरह से कर सकते हैं, अगर करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगे। अ, मैं तो कहूँगा सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा, या फिर आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए ऑफकोर्स आपको ये लीग टीम लगानी है। अगर आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैं ग्रैंड लीग के लिए कहूँगा आप, अ, अ, इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा अच्छे से यूज़ कर सकेंगे। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करना चाहिए तो आप कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा क्योंकि थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने आप तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ये ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे भी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो किसकी जगह पे किसको लेना है ये भी मैं आपको बता सकता हूँ, या फिर मैच के बारे में भी कुछ अपडेट रहती है तो उसके भी बारे में मैं आपको बता सकता हूँ। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा अच्छा रहेगा दोस्तों, ज़रूर कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।